Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ Mutton Seekh Kabab की रेसिपी, जिसे हम बनाने वाले हैं Microwave में। साथ में आप लोगों के साथ ऐसे कुछ टिप्स शेयर करूंगी जिससे कि जो आपके कबाब हैं बहुत ही सॉफ्ट और टेंडर बनेंगे। तो बिल्कुल लास्ट तक वीडियो को देखते रहिएगा बहुत ध्यान से। कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगी जिससे जो आपके कबाब हैं बहुत ही अच्छे बनने वाले हैं। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो हम कबाब के लिए गरम मसाला तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है बड़ी इलायची, छोटी इलायची, काली मिर्च, सिनेमन, नटमेग, जावित्री, कणफूल, लौंग लिया है और एक चम्मच जीरा लिया है जिसको मैंने दिखा नहीं पाई हूँ। और इन सारी चीज़ों को हमें तवे पे थोड़ा सा रोस्ट करके इसका एक पाउडर बना लेना है। तो ये देखिए हमारा गरम मसाला फ्रेश तैयार हो चुका है। ये हमारे जो कबाब को बहुत ही फ्लेवरफुल बना देता है। और अब मैंने ले लिया है यहाँ पे मटन का कीमा। तो यहाँ मैंने जो मटन लिया है वो 400 ग्राम मटन लिया है। और अब मैं इसमें ऐड कर दिया है डेढ़ चम्मच करीब नमक। तो नमक को ऐड करने के बाद अब इसमें हम ऐड करने वाले हैं हल्दी पाउडर। तो यहाँ पर मैं डेढ़ चम्मच करीब हल्दी पाउडर ऐड करूँगी। ये देखिए डेढ़ चम्मच मैंने यहाँ पर डाल दिया हल्दी पाउडर। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच रेड चिली का पाउडर। यदि आप मिर्च ज़्यादा पसंद करते हैं तो ज़्यादा ऐड कर लीजिए। और अब मैं इसमें मेन इंग्रेडिएंट्स ऐड करने वाली हूँ दो चम्मच पपाया जूस। यही जो हमारा जूस है, है पपाया का, ये हमारे जो कबाब हैं बहुत को बहुत ही टेंडर और सॉफ्ट बनाता है। तो इसको बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। उसके बाद मैं इसमें डालने वाल डाल रही हूँ अदरक और लहसुन, जिसे मैंने अच्छी तरह से क्रश कर लिया है। ये भी हमारे जो मटन को कुक करने में बहुत हेल्प करता है। और इसमें ऐड करने वाली हूँ मैं आधा चम्मच रेड चिली का पेस्ट। और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम गरम मसाला, जो कि हमने अभी फ्रेश तैयार किया है। तो दो से ढाई चम्मच करीब हम इसमें गरम मसाला ऐड कर देते हैं। और अब इसमें ऐड कर रही हूँ ड्राई पुदीना का पाउडर। यदि आपके पास फ्रेश पुदीना है तो आप उसको ऐड कर सकते हैं। मेरे पास इस तरह से ड्राई रखा रहता है तो मैंने उसको ऐड कर लिया है। और अब इसमें ऐड करते हैं एक चम्मच लेमन का जूस, जो कि हमारे कबाब को बहुत ही फ्लेवरफुल बनाता है। Then उसके बाद हम इसमें ऐड कर रहे हैं दो से ढाई चम्मच करीब गाढ़ा दही। तो याद रखिएगा आपको गाढ़ा दही ही लेना है, पतला दही नहीं लेना है। और अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला देते हैं। ये देखिए अच्छी तरह से सब कुछ मिल चुका है। और अब हम इसमें ऐड करने वाले हैं रोस्टेड चना पाउडर। ये चना बेसन नहीं है, रोस्टेड चने मार्केट में मिलते हैं, उनको मैंने मिक्सी में पीस के इस तरह से पाउडर बना लिया है। तो मैंने यहाँ पे एक से डेढ़ कटोरी करीब रोस्टेड चना पाउडर ऐड किया है। और अब इसको हम रख देंगे ढक के आधा घंटे के लिए फ्रिज में। तो आधे घंटे हो चुके थे फ्रेंड्स। उसके बाद मैं यहाँ आ गई हूँ Microwave की तरफ। और अब मैंने यहाँ पर रख दिया है लोअर रैक। और अब हम अपने Microwave का मोड सेट करेंगे। तो यहाँ पे अब स्क्रीन पे देखिए तो Microwave का कन्वेक्शन मोड स्टार्ट सेट करते हैं। स्टार्ट के बटन को प्रेस किया और अब इस गोल वाली बटन से हम डिग्री को सेट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने 200 डिग्री सेट किया है। यहाँ देखिए स्टार्ट के बटन को दो बार टैप करेंगे और हमारा जो Microwave है प्रीहीट होना स्टार्ट हो गया है। जब तक हमारा Microwave प्रीहीट होता है हम बाकी तैयारियां कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे लिया है बेकिंग ट्रे और नीचे मैं यहाँ पे लगा देती हूँ ऑयल। मैं हमेशा जो कबाब्स हैं इस बेकिंग ट्रे में ही बनाती हूँ। यदि आपके पास ये बेकिंग ट्रे नहीं है तो जो हमने जाली रखी है डायरेक्ट आप उस जाली पर रखकर भी कबाब्स को बना सकते हैं। और अब मैंने ये ले लिया है कबाब का मिश्रण जो कि हमारा मैरिनेट होके तैयार हो चुका है। तो अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ धनिया और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे जो हरी प्याज होती है वो। तो हरी प्याज और धनिया को बारीक कटी हरी प्याज और धनिया को ऐड कर दिया है और इसको मैं अच्छी तरह से मिला दूंगी इसमें। तो ये जो धनिया और हरी प्याज होती है उससे जो हमारे कबाब हैं टूटने का थोड़ा सा डर रहता है, तो आपको इसे अच्छी तरह से गूँथ लेना है। जैसे आटा गूँथते हैं ना उस तरह से अच्छी तरह से इसे गूँथ लीजिए, जिससे कि जो धनिया और प्याज है वो अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाएगी, फिर आपके कबाब नहीं टूटेंगे। तो आप देख सकते हैं मैं इस तरह से गूँथ रही हूँ इससे, जिससे कि जो हमारे जो प्याज और धनिया है इसमें अच्छी तरह से मिल जाएगी हमारे कबाब के मिश्रण में। ये देखिए हमारा कबाब का मिश्रण बिल्कुल तैयार हो चुका है। और अब मैं यहाँ ले लेती हूँ स्क्वायर या सीख भी बोल सकते हैं, ये लकड़ी की है और इनको मैंने आधा घंटे पहले पानी में सोख करके रख लिया था। अब मैं बना लेती हूँ कबाब। तो सबसे पहले मैंने एक गोला ले लिया है और इसको इस तरह से हाथ में रख के मैं आप इसे लंबा लंबा करके इस तरह से फ्लैट कर लूँगी और उसके बाद इस इसमें बीच में हम सीख रखेंगे और फिर इस मिश्रण को जो हमने कबाब का जो मिश्रण लिया है उसको इस तरह से इसमें पैक करते जाएंगे और इस तरह से दबा दबा के इसको एक राउंड शेप दे देंगे। ये देखिए इस तरह से तैयार करना है। और यहाँ पर ध्यान रखिएगा जो हमने यहाँ पर सीख ली है उनको पानी में आपको फुलाना बहुत ज़रूरी है जब आप seekh kabab microwave में कुक करते हैं, नहीं तो फिर जो सीख होती हैं वो आपकी काली हो जाती हैं। तो जब भी आप इस, अगर इस तरह से seekh kabab बनाते हैं तो इन सीखों को आपको आधा घंटे पहले आप इसे पानी में रख के थोड़े देर से फुला दीजिएगा। तो अब इसी तरह से हम सारे seekh kabab तैयार कर लेते हैं। जब तक मैं इनको तैयार करती हूँ, यदि आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को लाइक करिएगा, वीडियो अच्छा लगता हो तो फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करिएगा। तो ये देखिए मैं इस तरह से सारे कबाब बना लेती हूँ। दबा दबा के आपको अच्छी तरह से इस तरह से कबाब बना लेना है। आपको हल्के हाथ से नहीं, अच्छे से तरह से दबा लेना है, नहीं तो फिर ये टूटने लगेंगे। तो इस तरह से बना लिए हैं सारे, इसी तरह से तैयार कर लेंगे। और मैंने ये देखिए सारे तैयार कर लिए हैं और कुछ सीख कम गई थी तो और बच गया था हमारे कबाब का पेस्ट, तो ले मिश्रण बच गया था, तो उसके मैंने इस तरह से गोले बना के से लंबे लंबे करके रख दिया है। और अब इसमें हम ऐड करने वाले हैं ऑयल। ऊपर से अच्छी तरह से ऑयल लगा देंगे। यदि आपको घी लगाना है या बटर लगाना है तो आप मेल्टेड घी या मेल्टेड बटर भी लगा सकते हैं। मैं यहाँ पर ऑयल लगा रही हूँ। तो सारे जो कबाब्स हैं उनमें मैं अच्छी तरह से ऊपर से लेके नीचे तक अच्छी तरह से हमें इस तरह से ऑयल लगा देना है।
इससे जो हमारे जो कबाब के ऊपर से जो क्रंच है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो सारे कबाब्स में मैंने इस तरह से ऑयल लगा लिया है और इस बीच में हमारा जो माइक्रोवेव है वो भी प्रीहीट हो चुका है। तो इनको हम लेके चलते हैं माइक्रोवेव में। ये देखिए माइक्रोवेव हमारा प्रीहीट हो चुका है और अब हम रख देते हैं अपने कबाब्स को माइक्रोवेव के अंदर। तो ये हो गया हमारे कबाब्स आ गए माइक्रोवेव के अंदर। और अब हम इसका डोर बंद करेंगे और इसका टाइम सेट करेंगे। तो आप स्क्रीन पे देखिए जो गोल वाली बटन है उसी से मैं टाइम को बढ़ा रही हूँ। राइट साइड कर घुमाते जाएंगे इसको तो जो टाइम है बढ़ जाएगा। तो मैं इसका टाइम सेट करने वाली हूँ थर्टी मिनट्स। ये देखिए थर्टी मिनट्स आ गया, स्टार्ट के बटन को प्रेस किया। तो आफ्टर ट्वेंटी मिनट्स हमें इसे एक बार निकालना है और उसमें ऑयल या घी आपको जो भी पसंद है वो लगाना है। तो इसे हम कुक होने देते हैं ट्वेंटी मिनट्स के लिए। ट्वेंटी मिनट्स के बीच में आप इसे बिल्कुल भी नहीं निकालेंगे। ट्वेंटी आफ्टर ट्वेंटी मिनट्स के बाद ही हम इसे निकाल के चेक करेंगे। तो ये देखिए ट्वेंटी मिनट्स हो चुके थे, तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ और इनको मैं लगा देती हूँ घी। तो मुझे ये जो कबाब्स है उसमें घी की खुशबू बहुत अच्छी लगती है, इसलिए मैं यहाँ पर घी ऐड कर रही हूँ, मेल्टेड घी। आप चाहें तो बटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं और यदि चाहें तो ऑयल भी लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर मेल्टेड घी लगा दिया है और अब हम इसको फिर से रख देते हैं माइक्रोवेव के अंदर। और अब टेन मिनट्स का जो टाइम बचा है तो हम स्टार्ट के बटन को प्रेस करेंगे और टेन मिनट्स के लिए और कुक होने देंगे। तो टोटल थर्टी मिनट्स में, तीस मिनट में हमारे जो Mutton Seekh Kebab हैं बन के तैयार हो जाते हैं। आप देख सकते हैं कितना आसान है इनको माइक्रोवेव में बनाना। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा और यदि आपको माइक्रोवेव से संबंधित कोई भी दिक्कत होती है उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, मैं बिल्कुल रिप्लाई देती हूँ। और उनको जो भी आपकी क्वेरीज़ हैं, कोई भी क्वेश्चन है, आप उनको ज़रूर लिखिएगा। मैं उनको सॉल्व करने की पूरी की पूरी कोशिश करती हूँ कि कुछ भी आपको कोई प्रॉब्लम होती है, कोई भी दिक्कत होती है तो मैं उनको सॉल्व कर सकूं। ये देखिए टाइम पूरा हो चुका है, हमारे कबाब तैयार हो चुके हैं। अब हम इनको निकालेंगे। कितने अच्छे और यम्मी और बहुत ही टेस्टी और जो स्किन की जो खुशबू है वो पूरे किचन में भर चुकी है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो चलिए अब हम इनको निकाल के आपको दिखाते हैं कि जो हमारे Mutton Seekh Kebab हैं वो किस तरह से तैयार हुए हैं। तो ये रहे हमारे Mutton Seekh Kebab, कितनी अच्छी तरह से बन चुके हैं। और जो हमने कच्चे पपीते का जो जूस डाला था उससे जो हमारे जो कबाब्स हैं अंदर से भी एकदम सॉफ्ट होते हैं, बाहर से क्रंची और अंदर से सॉफ्ट रहते हैं। और जो मटन है वो भी अच्छी तरह से कुक हो जाता है। थर्टी मिनट्स में जो हमारे कबाब्स हैं बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। और अब इनको मैंने निकाल लिया है प्लेट में। साथ में हम इसे नींबू और टमाटर मिर्च के साथ सर्व कर रहे हैं। आप चाहें तो कोई भी हरी धनिया की जो चटनी होती है, पुदीने की चटनी होती है, उसको भी बना सकते हैं। तो आज की रेसिपी मेरी आप लोग को कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो पर, जब तक अपना ख्याल रखिए। बाय।